दोस्तों, आज बनाने वाली हूँ मैं कच्चे आलू से बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची, टेस्टी नाश्ता, जो कि पाँच दस मिनट में बन के रेडी हो जाता है और खाने में बहुत ही गजब का स्वाद आता है। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए मैंने एक बाउल में ठंडा पानी ले लिया है और यहाँ पे एक ग्रेटर ले लिया है और ये मीडियम साइज़ के जो हॉल है इसमें हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने इस साइज़ के दो आलू ले लिए हैं और उसको मैंने अच्छे तरह धो लिया है और छील भी लिया है। तो फ्रेंड्स, हम इसके जो रेशे हैं वो बिल्कुल पतले रखेंगे, मोटे रेशे हमें नहीं निकालने हैं। तो फ्रेंड्स, जो ये आलू है और इस, इसको हम दोनों आलू को अच्छे तरह कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पे फ्रेंड्स जो ये मैंने एक बाउल में ठंडा पानी लिया है, ये इसलिए लिया है मैंने ताकि जो हमारे आलू है उसका कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो, जैसा आलू का कलर है वैसा ही रहे। तो ये फ्रेंड्स, अब हम इसको छन्नी में छान लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू को मैंने छन्नी में छान लिया है और पानी अलग हो गया है। और फ्रेंड्स, अब हम एक बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू को मैंने एक बर्तन में ले लिया है और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आधा कप ले रही हूँ सूजी। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बेसन का यूज़ भी कर रही हूँ, पर आप दोनों में से एक चीज़ भी ले सकते हो आलू के साथ के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आधा कप मैंने ये बेसन भी ऐड कर दिया है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आधा चम्मच ले रही हूँ अजवाइन। अजवाइन डाइजेशन के लिए भी बहुत ही गज़ब की होती है और इसका जो फ्लेवर है बहुत ही गज़ब का होता है। और जो आलू और ये बेसन है ये गैस करता है तो उसके लिए भी बहुत ही परफेक्ट है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक चम्मच मैंने चाट मसाला ऐड किया है इसमें, क्योंकि जो आलू का नाश्ता है वो बहुत ही चटपटा बने। और फ्रेंड्स, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड किया है। और यदि आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो आप यहाँ पे हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो। आधा चम्मच फ्रेंड्स यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड किया है मैंने। और यहाँ पे एक चौथाई फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे काला नमक ऐड किया है। इससे बहुत ही गजब का स्वाद आएगा हमारे नाश्ते में। और फ्रेंड्स, आधा चम्मच फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे ये आमचूर पाउडर ऐड किया है। इससे जो हमारे आलू का नाश्ता है वो बहुत ही चटपटा बनेगा। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक चौथाई यहाँ पे हल्दी पाउडर ली है। इससे जो नाश्ता है वो देखने में सुंदर लगेगा। और फ्रेंड्स, यहाँ पे स्वाद अनुसार मैंने नमक लिया है और थोड़ा सा मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है। हरे धनिया का बहुत ही गज़ब का फ्लेवर आता है। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने एक कप ले लिया है यहाँ पे पानी का। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने आधा कप सूजी लिया था, आधा कप मैंने बेसन लिया था, तो एक कप मैं पानी का ले रही हूँ। और फ्रेंड्स जो हमारे आलू है उसमें काफ़ी मॉइस्चराइज है, तो इसलिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे एक ही कप पानी का यूज़ कर रही हूँ। और यदि आपके आलू ड्राई है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे आधा कप पानी और ऐड कर लें। मेज़रमेंट के लिए आप फ्रेंड्स कोई कप या कटोरी सेट कर लें, उससे आपको ये नाश्ता बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी रहेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो ये बैटर है ये बिल्कुल हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका इसी तरह की कंसिस्टेंसी आपको रखनी है। इससे ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला, बिल्कुल ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो फ्रेंड्स इसको बनाना हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई फ्रेंड्स हमारी गर्म हो गई है।
और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं दो चम्मच सरसों के तेल के ले रही हूँ, क्योंकि जो सरसों का तेल है उसका फ्लेवर मुझे बहुत ही गजब का लगता है और फ्रेंड्स इसीलिए मैंने यहाँ पे सरसों का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स एक चम्मच मैंने यहाँ पे सफ़ेद तिल ऐड किया है और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे काले तिल का ऐड किया है। तो फ्रेंड्स जो ये तिल है इसको हम अच्छे तरह चटकने देंगे। जब तक तिल हमारे अच्छे तरह चटक ना जाए तब तक हम इसको इसी तरह भून लेंगे। और फ्रेंड्स ये जो तिल है अपना फ्लेवर भी अच्छे से जो हमारा तेल है उसमें छोड़ देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स जो हमारे तिल है वो चटकने लग गए हैं, इससे ज़्यादा हम इसको नहीं भुनेंगे। और फ्रेंड्स जो हमने घोल तैयार किया था तो वो अब हम सारा यहाँ पे ऐड कर देंगे। सारे घोल को हम एक ही साथ डाल देंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे आधा चम्मच लिया है मैंने, ये मैंने फ्रेंड्स यहाँ पे काली मिर्च पाउडर लिया है। तो फ्रेंड्स इसको मैंने दरदरा पीस दिया था। इससे क्या होगा, जो हमारा ये नाश्ता है इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और थोड़ा जो तीखापन है वो भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम लो कर दी है, क्योंकि जो ये नाश्ता है हमें पहले जो हम डो तैयार करेंगे तो हमें लो फ्लेम पे ही इसको तैयार करना है। और जब तक ये अच्छे तरह पैन को छोड़ ना दे तब तक हम इसी तरह बैचुला की मदद से इसको चलाते जाएंगे। और फ्रेंड्स ये नाश्ता हमने आलू और बेसन और सूजी से तैयार किया था, तो ये बहुत ही जल्दी इसका डो बनके तैयार हो जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स डो हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। तो हम यहाँ पे फ्रेंड्स इसको ठंडा नहीं होने देंगे, इसको हम सेट होने के लिए रखेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने यहाँ पे एक ट्रे ले ली है और इसको मैं ग्रीस कर रही हूँ तेल से, और इससे हमारा जो ये डो है ये इस पर चिपकेगा नहीं। और फ्रेंड्स आप कोई सा भी यहाँ पे कुछ भी बर्तन ले सकते हो, जैसे ट्रे है, प्लेट है या थाली है, और उसमें सेट होने के लिए इसको रख दें। तो फ्रेंड्स यदि वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्रेंड्स जो भी मैं यहाँ पे ये कुछ भी रेसिपियाँ बनाती हूँ, मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं ऐसी रेसिपियाँ बनाऊँ जो सबके घर में सामग्री उपलब्ध हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रखा था और ये जो डो है बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है, बहुत ही जल्दी ये सेट हो जाता है। और फ्रेंड्स आप इसको कोई से शेप में भी काट सकते हो, मैं इसको लंबाई में काट रही हूँ। और फ्रेंड्स जो ये मैंने आलू का नाश्ता तैयार किया है तो फ्रेंड्स इसको मैं आधा फ्राई कर लूँगी और आधा मैं इसको स्टोर करके रख दूँगी। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हो फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं इसको फ्राई करने वाली हूँ, पर आप इसको जैसे हम पनीर के लिए ग्रेवी बनाते हैं या चिकन के लिए हम ग्रेवी बनाते हैं बिल्कुल वैसी ही बनाएं और इसको आप छौंक दें। तो फ्रेंड्स ये सब्जी बहुत ही गज़ब की खाने में लगती है। आप आप इसको स्नैक्स के रूप में भी खा सकते हो और फ्रेंड्स सब्जी के रूप में भी खा सकते हो। ये दोनों में ही बहुत ही गज़ब की लगती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे जो पीसेस है बिल्कुल भी टूटे नहीं हैं और बहुत ही गज़ब के बने हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको सारे पीसेस निकाल के दिखाती हूँ। ये बहुत ही अच्छे से जो ये पीसेस है सेट हुए हैं। और फ्रेंड्स जो ये यहाँ पे मैंने ये नाश्ता तैयार किया है तो यहाँ पे फ्रेंड्स अब हम जो ये सारा नाश्ता है इसको फ्राई कर लेते हैं, आधा मैं स्टोर करके रख दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक एक करके ये मैं सारे पीसेस इसमें ऐड कर रही हूँ। तो इसको हम अच्छे से जब तक कि एक तरफ़ गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और ये बहुत ही क्रंची क्रिस्पी ये नाश्ता बनके तैयार होता है। और जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगे तो फ्रेंड्स आपके लिए नाश्ता बहुत ही परफेक्ट है। और फ्रेंड्स जैसे आपको कहीं पिकनिक बनाने जाना हो या घूमने कहीं भी जाना हो और बच्चों के टिफ़िन के लिए तो ये बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। बच्चे देख के ही खुश हो जाते हैं कि मम्मी ने हमारे लिए कुछ स्पेशल बनाया है। और फ्रेंड्स आजकल ठंड बहुत है तो फ्रेंड्स इसलिए ये आजकल के लिए तो ये snacks बहुत ही गज़ब का है। और फ्रेंड्स आप इसको सॉस चटनी किसी के साथ भी खा सकते हो और ये snacks चाय के साथ बहुत ही गज़ब का लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स जो हमारे snacks है ये दोनों तरफ़ से अच्छे तरह गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं सेकने हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक एक करके जो ये snacks है इसको फ्रेंड्स मैं बाहर निकाल दूँगी। तो फ्रेंड्स हमारे snacks बिल्कुल रेडी हो गए हैं बनके। और मैं सच बताती हूँ फ्रेंड्स, यदि आप इसको एक बार खा लोगे तो आप बाज़ार से समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी, ये जैसे बर्गर, पिज़्ज़ा है, ये कुछ भी नहीं लाएंगे। आप यही रोज़ घर पे ही ये नाश्ता बना के तैयार करोगे और मज़े से खाओगे। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपको ये तोड़ के दिखाती हूँ जो हमारे आलू का नाश्ता है ये कितना गज़ब का बना है। और फ्रेंड्स ये बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। तो ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना क्रिस्पी बना है और अंदर से कितना सॉफ्ट है। तो फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स।